नमस्कार मैं रविंदर दादिच वास्तु आठ मैं आपका स्वाकत करता हूँ जी पित्र दोश और वास्तु का सम्मन अब हम विस्तार से चर्चा करते हैं अगर हम वास्तु की बात करें तो वास्तु में दोश होने से या वास्तु के किन किन पदों में किन किन जगा पर दोश होने से कैसे पित्रदोश होता है उसके क्या परिणाम है उसको हम कैसे जाने की हमारे घर में पित्रदोश है और हम उसको कैसे ठीक कर सकते हैं हम इसके बारे में आज बूर्ण रूप से चर्चा करेंगे सबसे पहले ये देखें कि पितर दोश से क्या-क्या परिशानिया आती है कौन-कौन से ऐसी परिशानिया है जो पितर दोश के कारण उपन होती है सबसे पहले स्वास्त्य का नुकसान होना, बीमारी होना किसी भी गर में जिसमें बीमारी रहती है जिसके अंदर लोग प्राय प्राय मैंने सुनने में आता है कि जी हमारे एक को अस्पताल दिखाते हैं फिर दूसरे वो ठीक होता है तब तक दूसरे का नंबर आता है और हमारा सारा का सारा पैसा वो बिमारियों के अंदर जाये जा रहा है दूसरे तरीके का दोश होता है कि घर में संतान उत्पत्ति नहीं हो पाती संतान होती है वो मृत होती है miscarriages होते हैं संतान हो ही नहीं पाती है infertility, nisantanta वो भी पित्र दोश उसका एक एहम कारण है हम देखेंगे कि जिसके घर में शादी नहीं हो रही है लड़के कुवारे हैं, लड़कियां कुवारी है, उनका देर उमर तक उनकी शादी हो रही है विवाब बड़ी लेट हो रहा है, उसका भी अहम कारण पित्र है हम दिखेंगे कि संतान होना, मानसिक रूप से विकलांग होना, फिजिकली डिसेबल्ड होना ये भी इसका एक अहम कारण पित्रदोश है, घर में पित्रदोश होने के कारण घर का नहीं मिलना, लोग किराये पर रहते रहते हैं, उनको अपने भवन का लाब नहीं हो पाता पूरी जिनकी वो किराये के ओफिस के अंदर, किराये के फेक्टरी के अंदर वो पूरा निकाल देते हैं पर जहां पित्रदोश होता है, वहां पर उनको भवन का लाब नहीं मिल पाता भूमी समंदी लाब प्राप्त नहीं होना, भूमी का दोश युक्त प्राप्त होना, भूमी का चोकोर नहीं प्राप्त होना, टेडी मेडी प्राप्त होना ही, इसका भी एक कारण पित्रदोश ही है अगर हम देखें कि पित्र दोश में हमारे जो हमारे 45 पद है उन 45 पदों में दो पद ऐसे एहम पद है जिन पदों में घड़बड होने से जिन पदों के अंदर परेशानी होने से पित्र दोश उत्पन होते हैं वास्तू के अंदर पित्र दोश का संबंद कहां से होता है? कैसे दक्षण दिशा इतनी एहम है और कैसे दक्षण दिशा से पित्रों का सीधा संबंद है? दक्षण के अंदर दो पद ऐसे हैं जिन पद में अगर गड़वड़ी होती है तो उस घर के अंदर पित्रदोश होते ही होते हैं सबसे पहला है South West Corner जिसके South West Corner का पद उस पद की जो देवता है वह है नेरिति इस पद को पित्र पद भी कहा गया है इसके बारे में हम आगे विस्तार से चर्चा करेंगे दक्षन जो है दक्षन को यम का दक्षन के जो देवता है वो यम है यम जो देवता हैं उन्हें आत्माओं का राजा होने के कारण उसे पित्रों का राजा भी कहा गया है उन्हें पित्रों का अधिपती भी कहा गया है तो इसलिए दक्षण और दक्षण पशिम ये दो पद अहम है इसके बाद प्रत्वी तत्व जो है इस प्रत्वी तत्व पे अगर गड़वड होती है तो प्रत्वी तत्व में अगर गड़वड होती है तो इससे भी पित्रदोश उत्पन्न होते है अगर साउथ वेस्ट हलका होगा अगर साउथ वेस्ट या साउथ नीचे बनावा होगा अगर साउथ वेस्ट या साउथ पर पानी का टैंक होगा अंडरग्राउंड अंडरग्राउंड सेप्टिक टैंक होगा अंडरग्राउंड रेन वोटर हर्वेस्टिंग होगा या पानी ये भी पित्रदोश के एहम कारण बनते हैं